स्वागत है आप सभी का आध्यन के अंदर में इस वीडियो के माध्यम सभी हम पढ़ रहें लुसेंट आपजेक्टिब का बुक जिसके अंतरकात हमारा चल रहा है विजोगरफी और एक्सरसाइज 37 भागौलिक गरंथ एबम उसके लेकर एक्सरसाइज इंपोटेंट है और का होमर अंसर क्या है डी एंत्रो पोजियोग्राफी अत्वा मानव भुगोल के लेखक कौन है ये है रेटजेल, रेटजेल या रेटजेल प्रसीद भागौलिक गरंथ कोसमोस के लेखक कौन है काफी इंपोटेंट है ये हम बोल्ट है कोसमोस का लेखक इसको नहीं सभ्यता एवं जलवायू नामक भोगली ग्रंथ की लेखक कौन है या पे एल्सवर्थ हंटिंग टन के द्वारा सभ्यता एवं जलवायू लिखा गया जीवन एक मिर्तियू का भोगोल मिन्स जोगरफी ओफ लाइफ एंड डेट्थ नामक पुस्तक किस ब्रिटिस भोगोल बेता के द्वारा लिखा गया था ये थे सार डडले स्टांप सार डडले स्टांप आंसर है यहाँ पे सी प्रस्पेक्टिव ओन दा नेचर ओफ जोगरफी के लेखा कौन है यह है आपके हर्ट सौर्ड अंसर है यहाँ पे बी यह प्रस्ण आपके किसी भी स्टेट पी सीयास में अधिक पूछ जाते हैं जिसको सही सियात किजा, अगर आप स्टेट पी सीयास की त्यारी कर रहे हो लिखा गया था यह है कार्ल रीटर के द्वारा कार्ल रीटर के द्वारा मेट्रो लोजिया नामक पुस्तक की रजना किसने की थी यह क्या गया था अरस्तु के द्वारा मेट्रो सॉरी हाम सही है मेट्रो लोजिया नामक पुस्तक लिखा गया था अरस्तु के द्वारा प्रसिद भगौली गरंत किताब उलहिंद के लेखक कौन है किताब उलहुंद के लेखक है अलबरुनी इसमें से दो इंपोटेंट थे काफी किताब उलहिंद अलबरुनी चलिए बिना पीडियो को पीछे किये कॉमेंट वॉक्स में बताएगा कॉस्मोस के लेखक कौन है मैं कहा भी था काफी इंपोटेंट था यह आंसर आप कॉमेंट वॉक्स में बताएगा बिना देखे विचिटिंग नहीं करना है तो यह था इस वीडियो का इंट टोटल नहीं प्रसंत है उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा अगर अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए नहीं पसंद है और जिस लाइक भी कर सकते हैं पर कारण जरूरत देगा ताकि वीडियो की इंपरूप कर सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तर चाहिंद